हेलो दोस्तों, welcome to road to IIT. So ये हमारा नेक्स्ट वीडियो है in our series of problem solving for differentiation chapter. ठीक है, इससे पहले हम लोगों ने करीबन छः से सात वीडियोस इस पे बना दिए हैं। उससे पहले छः से सात वीडियो हम लोगों ने कॉन्सेप्ट पे और बेसिक चीज़ें सीखने में बना ली हैं। ठीक है, सो हम काफ़ी टाइम से प्रीवियस JEE में आए हुए जो अच्छे अच्छे क्वेश्चन है वो सॉल्व कर रहे हैं और आई होप्स कि सबको मज़ा आ रहा होगा इसमें। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। और लास्ट टाइम मैंने आप लोगों को एक क्वेश्चन दिया था सॉल्व करने के लिए एज अ होमवर्क, तो आई होप कि सबने मुझे Comment आंसर किया होगा। ठीक है, whatever you get the answer, I hope everyone commented. तो क्वेश्चन था वो, yes yes yes, this is the question. क्या बोला गया है यहाँ पे, y is equals to, y is equals to, मैं फिर से क्वेश्चन पढ़ता हूँ, y is equal to log sin x with the base cos x into log cos x with the base sin x plus sin square 2x divided by 1 plus x square. This is whole the this is the whole function. Then dy by dx at x is equal to pi by 2 is equal to what? ठीक है, x is equal to pi by 2 पे हमें पहली चीज तो आ, जो हमारा Differentiation है वो फाइंड करना है। ठीक है, तो अगर आप लोगों को याद होगा द Differentiation की जो Limit थी हमने, सॉरी Differentiation की जो डेफिनेशन हमने सीखी थी, ठीक है, अगर आप लोगों को याद नहीं है तो आप uh, फिर से हमारी playlist में जाके वीडियो देख सकते हैं। उसमें हम लोगों ने uh, देखी थी चीज़ कि अगर हमें कोई भी पॉइंट पे dy by D x या मतलब कि डेरिवेटिव या मतलब कि Differentiation फाइंड करना है तो the function has to be defined on that particular point. मतलब कि x is equal to pi by two पे, x is equal to pi by two पे function has to be defined. ठीक है, मतलब कि फंक्शन का अस्तित्व होना चाहिए at x equal to pi by two. लेकिन अगर मैं यहाँ पे देखता हूँ तो यहाँ पे मुझे दिखता क्या है, यहाँ पे मुझे दिखता है कि ये वाला ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट क्या है, log cos x with the base sin x। ठीक है, अब आप मुझे बताइए at x is equal to pi by two cos x क्या होगा, cos x क्या होगा गाइस, cos x हो जाएगा जीरो, तो ये log zero with the base one हो जाएगा। ठीक है, आप मुझे बताइए कि log zero with the base one हो जाएगा और log zero जैसे कि हम सबको पता है कि वो होता है indefine, that is not defined, this is not defined. ठीक है, तो मतलब फंक्शन ही, पूरा फंक्शन ही हमारा x is equal to pi by two पे डिफाइन यहाँ पे नहीं हो पा रहा है। ठीक है, अगर फंक्शन ही डिफाइन नहीं है तो हम कह सकते हैं कि वहां पे Differentiation की तो बात ही नहीं आ सकेगी। ठीक है, दैट मीन्स कि हमारा आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
ठीक है, नन ऑफ दिस, मतलब कि इट इज अनडिफाइंड, इसमें से कोई भी हमारा आंसर नहीं बनेगा, ठीक है। इसीलिए मैंने आपको बताया था ये थोड़ा सा ट्रिकी पार्ट है। आप लोग, हम लोग क्या करते हैं मोस्टली, हम लोग जो क्वेश्चन करते हैं उसमें हर बार ये चेक करने नहीं बैठते हैं कि फंक्शन डिफाइन है या नहीं, क्योंकि most of the time function define होता है, लेकिन ये जो कॉम्प्लेक्सिटी है कि डिफाइन होगा अनडिफाइन होगा, ये हमेशा अराइज होती है ऐसे लॉग के केसेस में कि जब लॉग जीरो हो रहा हो, या फिर मोड के केसेस में, मोड मोड वाला फंक्शन कैसे डिफाइन होता है और उसका डेरिवेशन कैसे करना होता है, हमने उसकी Continuity देखी थी। आ, इसी तरह से हम उसका Differentiation का भी आइडिया लेंगे, काफ़ी अच्छे से उस पर एक स्पेशल लेक्चर बनेगा, ठीक है। तो इस पर फाइनल आंसर हो जाएगा हमारा डी। आई होप सबको पता चला होगा। आ, आगे बढ़ते हैं। ये वाला क्वेश्चन हमने अच्छे से सॉल्व किया था, ठीक है, लास्ट लेक्चर में, जिन लोगों ने नहीं देखा वो जाके देख सकते हैं। Okay, and here we are, this is our next question. क्या बोला गया है यहाँ पे, एक पेज ऐड कर लेता हूँ मैं। हमें बोला गया है y is equal to x raise to x, देखिए y is equal to x raise to x raise to x, ऐसे इन्फाइनाइट टाइम तक जाना है, x ऐसे तक हमें जाना है इन्फिनिटी टाइम्स तक, ठीक है। तो ऐसे सिमिलर टाइप ऑफ क्वेश्चन हमें हमने किए थे, लेकिन हाँ ये क्वेश्चन नहीं था। तो आप मुझे बताइए कि y is equal to x raise to x raise to x ऐसे इन्फिनिटी तक जाना है, तो हमें पता नहीं कि इन्फिनिटी कहाँ तक होता है। तो ये जो पूरी चीज़ है, आप देखिए ये जो पूरी चीज़ है, क्या इसे मैं y बोल सकता हूँ? हाँ बोल सकता हूँ, क्योंकि देखिए y भी वही है, x raise to x raise to x infinity तक जा रहा है, ठीक है। तो ultimately this is the same thing, उसमें कोई डिफरेंस यहाँ पे है नहीं। तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ y is equal to x raise to y। यही इसका सबसे बड़ा कैच है। इसके बाद मैंने आपको हमेशा से बताया हुआ है कि इसका जो राइट अप्रोच है वो क्या है कि taking log function both side. जब भी x raise to y power होती है या ई रेस टू एक्स या a raise to x something power something होता है, तब हम हमारा बेस्ट अप्रोच रहता है लॉग लेना, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पे लॉग लेता हूँ तो क्या हो जाएगा guys, log y is equal to y into log x, ठीक है। तो देखिए इसका हो जाएगा one by y d y by d x, सबको पता है, ये इजी uh, चीज है। देन ये this will become y by x, log x का one by x, y constant plus log x constant, y का d y by d x, ठीक है। अब यहाँ से मैं सिंप्लीफिकेशन करूंगा तो क्या होगा मुझे बताइए, d y by d x वाले टर्म्स एक साइड लेता हूं मैं, तो यहाँ पे हो जाएगा y by x is equal to d y by d x common, तो अंदर बचेगा log x minus one by y, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा d y by d x, यहाँ पे क्या हो जाएगा आप मुझे बताइए, ये हो जाएगा log x minus one by, अच्छा सॉरी मैंने यहाँ पे माइनस आ जाएगा, इसको उस साइड लिया है तो minus y by x is equal to d y by d x log x minus one by y, ठीक है। चलिए तो ये क्या हो जाएगा d y by d x into y log x minus one divided by y, ठीक है। तो यहाँ से अगर मैं सिंप्लीफाई करता हूँ तो मुझे क्या मिलेगा, dy by d x is equal to मुझे मिलेगा, ये क्रॉस मल्टीप्लीकेशन हो जाएगा, तो ये हो जाएगा y square divided by x into one minus y log x, ठीक है। ये मेरा फाइनल आंसर हो जाएगा, ठीक है। I hope यहाँ तक आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। तो ये कौन सा ऑप्शन है आप मुझे बताइए, y square upon x minus y log x, that means this, this is our right option, ठीक है। I hope यहाँ तक सबको समझ में आया, option number B which is our right answer, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन था ये भी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। Almost same kind of question है, खास मैंने इसी तरह इसीलिए लिया है क्योंकि ये ट्रिपल ए में आया हुआ है पहले, ठीक है। क्या क्वेश्चन है, एक नया पेज फिर से, let's take a different colour now. क्या क्वेश्चन है मैं लिख लेता हूँ फिर से। क्वेश्चन है x raise to y is equal to e raise to x minus y, x raise to y is equal to e raise to x minus y, ठीक है। X raise to y is equal to e raise to x minus y. Approach क्या था, मैंने पहले बताया हुआ है कि टेकिंग लॉग बोथ साइड, ठीक है, बोथ साइड लॉग लेते हैं हम, तो ये क्या हो जाएगा बताइए, y log x is equal to x minus y log e हो जाएगा वन, ठीक है। आ, ये हम सबको पता है कि लॉग ई क्या हो जाता है वन, ठीक है। तो ये एक तो हमारा हो गया लॉग ई हो गया हमारा वन। तो अब मैं इसका सिंप्लीफाई डेरिवेटिव करता हूँ, डायरेक्ट Differentiation करता हूँ। y कांस्टेंट लॉग x का one by x plus log x constant y का dy by d x is equals to x का वन माइनस वाई का dy by d x, ठीक है। तो अब बताइए मुझे क्या हो जाएगा, y by x minus one, ये y माइनस वन यहाँ पे आ गया, ठीक है। और ये क्या हो जाएगा आप मुझे बताइए, ये हो जाएगा minus d y by d x common, और अंदर क्या बचेगा, अंदर बचेगा वन प्लस लॉग एक्स, ठीक है। तो minus sign d y by d x क्या हो जाएगा, फिर से मैं लिखता हूँ इसको अच्छे से, माइनस साइन मैं इस साइड दे दूंगा तो one minus y by x divided by one plus log x, तो ये हो जाएगा x minus y divided by x into one plus log x, ठीक है। I hope सबको समझ में आया होगा। तो कौन सा ऑप्शन हमारा सही हो रहा है यहाँ पे, x minus y upon one plus log x, okay okay okay. अब आप देखिए यहाँ तक तो ये हमारा आंसर सही है, ठीक है। आंसर मैं बता रहा हूँ आपको कि हमने कोई यहाँ पे गलती नहीं की, ठीक है, हमारा आंसर डेफिनेटली सही है, लेकिन this is also a trick, ठीक है। uh, आप देख सकते हैं कि हमारा कोई भी आंसर रियलिटी में जो है वो मैच नहीं कर रहा है। तो आप मुझे बताइए कि ऐसा क्यों हो रहा है, आंसर हमारा मैच क्यों नहीं कर रहा है, क्योंकि ये आंसर सही है, मैं फिर से बोल रहा हूँ आंसर सही है, लेकिन यहाँ पे देखिए हर जगह हमारा टर्म जो है वो एक्स का, एक्स के टर्म में, ठीक है, वाई कहीं पे भी नहीं दिख रहा है। तो हमें क्या करना होगा, ऐसा हमने आगे भी किया हुआ है, वाई को सिर्फ रिप्लेस करना होगा विद variable as a variable of x. तो यहाँ से हम कर सकते हैं उसे। ये देखिए y log x is equal to x minus y है, तो y को मैं उस साइड ले लेता हूँ, तो y uh, क्या हो जाएगा one plus log x is equal to x, ठीक है। तो y is equal to हो जाएगा x upon one plus log x, ठीक है। अब देखिए मैं इसको ग्रीन से मार्क करता हूँ। देखिए आपको जरूरी नहीं है क्या, देखिए मुझे भी नहीं पता था कि आंसर y, आंसर में y नहीं है, ठीक है। मैं आपके सामने पहली बार ही सॉल्व कर रहा हूँ। मैं नॉर्मली गया, मुझे पता चला कि भाई y है, तो मैंने सोचा कि अब कैसे y को रिप्लेस करूँ, तो क्वेश्चन में से मैं y निकालूंगा और यहाँ पे पुट करूंगा, ठीक है। This is real time method, मैं आपको समझा रहा हूँ। अब देखिए मैं सिंपली ये जो y आया है इसको मैं यहाँ पे रख दूंगा और मेरा आंसर आ जाएगा, ठीक है। मैं करके दिखाता हूँ आपको एक बार, नया पेज ले लेता हूँ मैं। क्या हो गया देखिए, dy by D x हमारा आ गया था x माइनस वाई अपॉन क्या था, x minus y upon x into one plus log x, x into one plus log x, ठीक है, ये हमारा आ गया था। और y हमारा क्या आया था आप मुझे बताइए, y आया था हमारा x upon one plus log x. Let me check if I am not wrong, x upon one plus log x, ठीक है। चलिए अब वो मैं यहाँ पे इसको वहां पे पुट कर देता हूँ y की जगह पे, ठीक है। तो देखिए क्या हो जाएगा, x minus x upon one plus log x divided by x one plus log x. अब ये यहाँ पे मल्टीप्लाई होगा, x कॉमन आ जाए तो x x कैंसिल हो जाएगा, one plus log x minus one हो जाएगा, ठीक है, x कॉमन और ये हो जाएगा one plus log x minus one divided by नीचे तो x है ही, और ये हो जाएगा वन प्लस लॉग एक्स उसका whole square, x x cancel हो जाएगा, वन वन कैंसिल हो जाएगा, तो फाइनल हमारा आंसर आ जाएगा log x divided by one plus log x का whole square. So this will become my final answer, ठीक है। देखिए ये वाला ऑप्शन में है log x upon one plus log x का होल स्क्वायर, ठीक है, option number D which is my right answer, ठीक है। तो याद रखिए हमें घबराना नहीं है, अगर फाइनल आंसर जो है हम हमने जो आंसर आया वो मैच नहीं हो रहा है तो ठीक है, थोड़ा सोचना है, घबराना बिल्कुल नहीं है। So this will become my final answer. I hope यहाँ तक आपको समझ में आया होगा, ठीक है। This is also a good question. Y is equal to this x plus square root of one plus x square whole raise to n दिया है और इसकी वैल्यू हमें फाइंड करनी है, ठीक है। AIEEE में आया हुआ है ये भी क्वेश्चन, तो ये मैं आपको देता हूँ एज अ होमवर्क। आप मुझे पहले करिए Comment आंसर, ठीक है, और उसके बाद मैं नेक्स्ट लेक्चर में आपको ये सॉल्व करके दिखाऊंगा, ठीक है। तो आप मुझे Comment करके बताइएगा। आई होप सबको ये अच्छे से समझ में आ रहा होगा, ठीक है। तो this is all about today's lecture guys, this is all about today's lecture. So thank you for watching this video, please like share and comment, ठीक है। आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझे Comment कर सकते हैं, ठीक है। सो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.